राजीव युवा मितान क्लब के सदस्यों के महासम्मेलन में शामिल होने सांसद राहुल गांधी नवा रायपुर के मेला ग्राउंड पहुंचे। इस दौरान प्रदेश प्रभारी कुमारी शैलजा, chattisgarh मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel, deputy CM T S Singhdeo, Deepak Baij मौजूद रहे। बता दें कि राजीव युवा मितान महासम्मेलन में पूरे chattisgarh के युवा मितान नवा रायपुर में जुटे हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने संबोधन के दौरान नई नियुक्ति में स्टाइपेंड खत्म करने की घोषणा की। सांसद राहुल गांधी ने अपने संबोधन में जहां बीजेपी सरकार के खिलाफ निशाना साधा, तो वहीं chattisgarh की कांग्रेस सरकार की जमकर तारीफ की।
राजीव मितान क्लब जहां ग्रामीण क्षेत्र में ग्यारह हजार हमने बनाया, शहरी क्षेत्र में दो हजार राजीव मितान क्लब का गठन किया। और ये राजीव मितान क्लब को हर साल एक लाख रुपया दिया जा रहा है ताकि हमारे युवा साथी गांव के अपनी संस्कृति, गांव के अपने खेल कूद, गांव की स्वच्छता, गांव की शिक्षा और साथ ही साथ शासन की योजनाओं की जानकारी उन तबके को देना है जो वंचित वर्ग के लोग हैं, जो गरीब हैं, जो दिन रात मेहनत करते हैं, शासन की योजनाओं के बारे में जानकारी नहीं होती, उन सबको जानकारी देना, उन तक के योजनाओं को पहुंचाने की जिम्मेदारी हमारे राजीव मितान क्लब की है। आदरणीय साथियों, ये देश युवाओं का देश है। अठारह से पैंतीस साल की उम्र के लोग पैंसठ प्रतिशत निवास करते हैं और जब युवा शक्ति एकजुट हो तो नई ऊर्जा पैदा होती है और नई ऊर्जा को दिशा देने के लिए आज हमारे पास राहुल गांधी जी हैं जो आप सबको दिशा निर्देश देने आए हैं। आदरणीय साथियों, दुर्भाग्य से इस देश का बागडोर ऐसे हाथों में है जो नफरत फैलाते हैं, जो हिंसा के रास्ता अपनाते हैं, जो अफवाह फैलाते हैं। ये रास्ता हमारा नहीं है। हमारा रास्ता है भाईचारे का, हमारे रास्ता है प्रेम का, हमारा रास्ता सद्भाव का है। और सद्भाव के लिए जो राजीव जी ने देश के लिए किया वो दुनिया में उदाहरण है और इसीलिए राजीव जी के।
प्रधानमंत्री जी कोई इंक्वायरी नहीं करवाएंगे। मैं आपको साफ कह देता हूं, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री अदानी जी पे कोई इंक्वायरी करा ही नहीं सकता, क्योंकि अगर उसका इंक्वायरी का नतीजा निकल गया तो नुकसान अदानी जी को नहीं होगा, नुकसान किसी और को होगा।
तो chattisgarh में हमने क्या किया? chattisgarh में किसानों को धान के लिए सही दाम दिया। और आज आप सारे प्रदेशों को देख लीजिए, लिस्ट निकालिए, सवाल पूछिए, धान के लिए सबसे ज्यादा पैसा कौन से स्टेट में मिलता है? जवाब मिलेगा chattisgarh, chattisgarh, chattisgarh. और प्रधानमंत्री जी यहाँ आए थे, मुझे याद है, बीजेपी के सब नेता आए थे और कहा था कि कांग्रेस पार्टी इस वायदे को पूरा नहीं कर सकती है। कहा था पैसा नहीं है। हमने साफ दिखा दिया पैसा है और वायदा पूरा हमने कर दिया। जहाँ भी हम जाते हैं हम झूठे वायदे नहीं करते। पंद्रह लाख रुपए का वायदा हम नहीं कर सकते। नरेंद्र मोदी जी ने कहा था काला धन वापस आएगा, पंद्रह लाख रुपए बैंक अकाउंट में जाएँगे। उल्टा हजारों करोड़ रुपए हिंदुस्तान से बाहर जा रहा है। इंटरनेशनल अखबार कह रहे हैं कोई इंक्वायरी नहीं। तीन लाख युवाओं को क्लब में हमने, हमने जोड़ा है और ये ऐसे नहीं जोड़ा है, मैं आपको साफ बताना चाहता हूँ, हमने इसलिए जोड़ा है कि आप इस प्रदेश को चलाने में, इस प्रदेश को चलाने में आप भाग लें और हम आपके लिए राजनीति के दरवाजे खोलना चाहते हैं कि कुछ ही सालों में आपके बीच में से chattisgarh के एमएलए, प्रधान, नेता चुन के आए। इसलिए हमने यह काम किया है। दो तीन चीजें मैं और कहना चाहता हूँ। जो हमारे आदिवासी भाई हैं, आपके लिए हमने पेसा कानून लाया, आपकी जमीन की रक्षा की। मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ, हम आदिवासी शब्द का प्रयोग करते हैं। आदिवासी का मतलब जो हिंदुस्तान के ओरिजिनल मालिक हैं। आदिवासी का मतलब इस देश की जो जमीन है, जो धरती है, उसके सबसे पहले आप मालिक थे। हमारी बघेल जी, हमारी सरकार को हमारे कार्यकर्ता की रक्षा करनी चाहिए।
करती है, मगर और डट के जो हमारा हमारा कार्यकर्ता है उसे लगना चाहिए कि मैं कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता हूं, मैं कांग्रेस पार्टी की विचारधारा के लिए लड़ता हूं और मरता हूं। देश को आपकी जरूरत है। नफरत से देश आगे नहीं जा सकता है, हिंसा से, से देश आगे नहीं जा सकता है, अर्थव्यवस्था नहीं बढ़ सकती है। मोहब्बत से, इज्जत से काम किया जाता है और अगर देश को जोड़ा जाता है, सबको एक साथ लाया जाता है, तो देश तेजी से प्रगति करता है। आप सब यहां आए, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी, इसके लिए आप सबको दिल से धन्यवाद। और जो युवा हैं, जो अब इस इन क्लब्स में शामिल होंगे, आप याद रखिए, chattisgarh का भविष्य आपका है, आपकी बड़ी जिम्मेदारी है, आपको राजनीति में आना है और आपको chattisgarh को भविष्य में चलाना है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका आदरणीय श्री राहुल गांधी जी। और स्मृति चिन्ह का अवसर है, हम आग्रह करेंगे कि माननीय मुख्य अतिथि महोदय श्री राहुल गांधी जी को स्मृति चिन्ह भेंट करने के लिए हम माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करते हैं।